अगर आपने देखी है तो आपको बिहार के श्लोक और इस कहानी में ज्यादा अंतर नहीं दिखेगा दर्भंगा की गलियों में रैप लिखने और गुनगुनाने वाले श्लोक आज MTV के रियलिटी रैप शो हसल में पूरे देश्ट को अपने रैप का दिवाना बनाए हुए है ये इंडिया का पहला रैप शो है और एक दसमलोग पांच लाग प्रतिभागियों में बिहार के ला कर नीजी कमपनी में सेल्समेन हैं वो कहते हैं MTV के इस शो में ने मुझे अब तक कसब से बड़ा ब्रेक दिया है डेड़ला कस्टेंटेंट में मैं अकेला बिहारी हूँ जो यहां तक पहुंचा हूँ इसके लिए मुझे बहुत सारे राउंड पॉरिफाई करने पड़े ख कहते हैं आज भी लोग हमें पिछडा समझते हैं जबकि सचाई से कोसो दूर है जियो हो बिहार के लाला जियो तु हजार साला तनिनाची के तनिगाई के सबके मन बहलावरे भहिया इस गाने के साथ शुरूर हुआ श्लोक का परफॉर्मेंस अपने रैप के जरिए ग्लोब कुछ होता है उनकी इस प्रस्तूती पर जज रफ्तार खुद को रोक नहीं पाए और मंच पर आकर डांस करने लगे इसके अलावे श्लोक ने रैप और क्लासिकल म्यूजिक को मिक्स कर पिता पर लिखा एक गाना भी गाया श्लोक बताते हैं कि मैं 3 साल पहले मैंने रैप लिखना शुरू किया ओडीयो रिकॉर्ड करता था इंटरनेट नहीं होता था तो गाउं के कैफे में जाकर पैसे देकर गाने सुनता था मैंने अपने घरवालों से छिफ कर गाना शुरू किया हाइफर में भाग लेना शुरू किया एक ग्रूप बनाया नाम दिया फाइब ट्रिक्स हम पाँच बंदे हैं हमने दिसंबर में पहला वीडियो यूट्यूब पर डाला जिसे 33 लग व्यू मिले पॉकेट मनी बचा कर पटना शिफ्ट हुआ हम बहुत सारे बर्निंग मुद्दों पर रैप लिखते हैं तो हमारी ये अपील है और ये चाहत है अनोखा पोस्ट अपने बिहारी साथियों को बढ़ने की कामना करता है और ये कामना करता है कि श्लोक और आगे बढ़े और तरक्की करे और बिहार का नाम रोशन करे आगे भी अनोखा पोस्ट आपको ऐसे रोचक जानकारिया देता रहेगा तो बने रहे हमारे अनोखा पोस्ट चैनल के साथ